हेलो दोस्तों, Tech Youtuber Avi YouTube channel के ऊपर आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज की video लेकर आया हूं और इस video में मैं आपको microsoft account बनाना सिखाऊंगा। सबसे पहले microsoft account बनाने के लिए आपको गूगल क्रोम पे क्लिक करना है और आपको ब्राउज़र में जाकर के सर्च करना है create microsoft account. मैं गूगल सर्च में जाकर के सर्च कर लेता हूं create microsoft account. जैसे ही दोस्तों मैंने सर्च किया, यहाँ पर थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगी और सबसे पहले आएगा microsoft account साइन अप। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर बोलेगा अब आप microsoft account में साइन इन करो। तो हम जैसे ही साइन इन के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आईडी पासवर्ड बताएगा। तो हमारे पास तो अकाउंट बना है नहीं, तो हम क्लिक करेंगे क्रिएट के ऊपर। जैसे ही फ्रेंड्स आप क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर प्रोसेसिंग दिखाएगा और बोलेगा आप ईमेल आईडी से अकाउंट बना सकते हो या मोबाइल नंबर से भी। बस फ्रेंड्स सिस्टम और प्रोसेस सेम रहेगा। मोबाइल नंबर डालोगे तो भी वैसे ही प्रोसेस होगा, ईमेल डालोगे तो भी वैसे ही होगा। तो मैं यहाँ पर अब अपना ईमेल अकाउंट डाल लेता हूँ। वो ईमेल अकाउंट जो आपके गूगल जीमेल अकाउंट में आपने बनाया है, अगर नहीं बनाया है तो video के डिस्क्रिप्शन में आपको video मिलेगा, वहां से जाके आप देख के अकाउंट बना सकते हो। यहां पर अब आपको अपना जीमेल अकाउंट डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर बोलेगा अब आप अपना एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करो। जैसे ही आप यहाँ पर पासवर्ड सेट करोगे, जैसे आपका नाम रोहित है तो रोहित एट द रेट एक दो तीन चार ऐसे आप सेट करें तो पासवर्ड आपका सेट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर जल्दी से फ्रेंड्स पासवर्ड सेट करता हूँ। आपको एट से ज़्यादा ज़्यादा करेक्टर डिजिट डालने हैं, एट, नाइन या टेन। जैसे ही क्लिक करोगे अब आपका जो ईमेल आईडी है उसके ऊपर अब एक मेल जाएगा। मैंने यहाँ पर सेव पासवर्ड कर दिया ताकि ऑटोफिल हो जाए जब भी फ्यूचर में microsoft account लॉगिन करूं। अब मैं अपने जीमेल अकाउंट में गया, यहाँ पर मुझे microsoft account की तरफ से एक जीमेल आया है। मैं रिफ़्रेश करता हूँ, यहाँ पर मुझे कोड बताया गया है। अब मैं इस कोड को क्या करूँगा, जस्ट लास्ट में जो कोड आया टाइम में वो वाला कोड मैं यहाँ से कॉपी करूँगा और कॉपी करके मैं पेस्ट कर दूँगा। मैंने यहाँ पर कॉपी किया और गया माइक्रोसॉफ्ट वाले पेज पर और यहाँ पर जाकर के पेस्ट कर दिया। अब नेक्स्ट करूँगा। जैसे ही नेक्स्ट करूँगा कुछ एक फ्रेंड्स यहाँ पर मुझे कैप्चा भरने को अब बोलेगा। जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे यहाँ पर हमें बोल रहा है कि सेम टू सेम जो है चीज़ें सेलेक्ट करो। तो यहाँ पर दो सेम टू सेम चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं कि भाई यहाँ पर एक जैसी इमेज दिखाई गई है, तो मैं इसके ऊपर जो हूँ सेलेक्ट करूँगा। कई बार आपको पूछा जाता है लॉइन को सेलेक्ट करो, कई बार पूछा जाता है कैट को सेलेक्ट करो, ऐसे ऑप्शन दिए जाते हैं। तो मैं सेम टू सेम चीज़ें यहाँ पर सेलेक्ट करता चलूँगा। यहाँ पर ऊपर देखिए फ्रेंड्स, ये वाली यहाँ पर सेम है, इसको मैंने सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद इसमें से देखते हैं सेम ये वाली है, इसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा, सेम टू सेम ये वाली है, अब नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा, डन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स मेरा अकाउंट जो है बन चुका है, प्रोसेसिंग हो रहा है। अब फ्रेंड्स प्रोसेसिंग के बाद आपको फिर से न्यू टैब में जाकर के वही पेज के ऊपर क्लिक करना है और साइन इन में आना है। अब जो आपका ईमेल आईडी था वो यहाँ पर आपको डाल देना है। मैं यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देता हूँ। पासवर्ड मैंने सेव रखा था, आपको याद होगा, वही पासवर्ड आपको डालना है। अब जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर मैं अब ईमेल आईडी डाल देता हूँ पूरा, अब नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा, पासवर्ड के ऊपर क्लिक करूँगा, ऑटोफिल रखा था, हो गया, आप डाल ले पासवर्ड। अब फिर से मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा, साइन इन के ऊपर प्रोसेसिंग होगा, यस के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे ही क्लिक करता हूं फ्रेंड्स, यहां पर थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा और मेरा microsoft account अब ओपन हो गया है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपना microsoft account बना सकते हो। video को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आप माई प्रोफाइल में जाकर के फ़ोटो और माई प्रोफाइल अब आप एडिट कर सकते हैं। इसी तरह की video को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।